नमस्कार, मैं हूं प्रिया। आज है 9 दिसंबर। आइए जानते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों को। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार 23 को पहुंच सकते हैं बांका दौरे पर। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार 23 दिसंबर को बांका के दौरे पर आ सकते हैं। आगमन के बाद उनके रुकने का सारा इंतजाम बौंसी के चांदन डैम के विश्राम गृह में किया जाएगा। इसको लेकर प्रशासन अपनी ओर से हर संभव तैयारी कर रही है। प्रशासनिक टीम लगातार डैम का निरीक्षण कर रही है। ज्ञात हो अगर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आते हैं तो उनके साथ साथ जल संसाधन मंत्री संजय झा, राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री रामनारायण मंडल, गिरधारी यादव, राजीव रंजन समेत और भी नेता मौजूद रहेंगे। हालांकि अभी तक नीतीश कुमार के आगमन की कोई आधिकारिक सूचना जारी नहीं की गई है। सबसे लंबे बनने वाले इस मानव श्रृंखला में जिला के 1.5 लाख से अधिक लोग होंगे शामिल। जल जीवन हरियाली योजना के तहत बनाए जाने वाले मानव श्रृंखला में शेखपुरा जिले के 1.5 लाख से अधिक लोग शामिल होंगे। ज्ञात हो, सबसे लंबी यह मानव श्रृंखला 19 जनवरी को समूचे बिहार में बनाई जाएगी। इसके लिए जिला प्रशासन ने अपनी तैयारी शुरू कर दी है। इस बार की बनने वाली यह मानव श्रृंखला पिछली बार बने सारे मानव श्रृंखला से 24 किलोमीटर अधिक लंबी होगी। इसके निर्माण के लिए प्रशासनिक स्तर पर डीएम तथा एसपी ने संयुक्त रूप से तैयारी की समीक्षा ली है। आपको बता दें, इस बार बनने वाले इस मानव श्रृंखला की लंबाई लगभग 144 किलोमीटर होगी। पीयू छात्र संघ चुनाव में जन अधिकार पार्टी की हुई जीत। 7 दिसंबर को पटना यूनिवर्सिटी में हुए छात्र संघ चुनाव में जन अधिकार पार्टी की जीत हुई है, जिसके साथ ही भाजपा, जदयू और राजद को बड़ा झटका लगा है। चुनाव परिणाम के अनुसार अध्यक्ष और संयुक्त सचिव दोनों पद पर जाप ने अपनी जीत दर्ज की है। वहीं एबीपी ने केवल महासचिव पद पर ही जीत मिली है, जिसके पश्चात जाप के मनीष कुमार ने अध्यक्ष की सीट पर और आमिर राजा ने संयुक्त सचिव की सीट पर अपना नाम दर्ज कर लिया है। वहीं एबीपी की प्रियंका श्रीवास्तव ने महासचिव पद पर अपना नाम दर्ज किया है। पटना में एमएससी में नामांकन प्रक्रिया हुई शुरू। एमएससी करने वाले छात्रों के लिए अहम सूचना। National Institute of Health Education and Research Gulzarbagh Patna में एमएससी नर्सिंग कोर्स के लिए नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। इसके लिए nurses training recognition affiliation and conduct of examination of nursing rules and regulations के अनुसार कल्याण सेवा स्थान द्वारा प्रस्तावित संस्थान को अनुमति प्रदान कर दी गई है। आज है शत्रुघ्न सिन्हा का जन्मदिन। बॉलीवुड से लेकर राजनीति तक में चर्चित शत्रुघ्न सिन्हा का आज जन्मदिन है। शत्रुघ्न सिन्हा मूल रूप से बिहार के निवासी है। उनका जन्म बिहार के पटना में हुआ था, जिसके बाद शत्रुघ्न सिन्हा अपनी पहचान बनाने के लिए मुंबई रवाना हो गए थे, जहां पर उन्हें कई फिल्मों में काम करने का मौका मिला। फिल्मी करियर के बाद शत्रुघ्न सिन्हा ने राजनीति का रास्ता अपनाया, जहां वो काफी समय तक भाजपा के साथ जुड़े रहे। हालांकि अभी शत्रुघ्न सिन्हा कांग्रेस पार्टी की तरफ से सक्रिय हैं। नवादा के बुधौली मठ में देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। 1800 ईस्वी का बना यह धर्म अध्यात्म ज्ञान दर्शन का केंद्र बुधौली मठ पकड़ी बरावा प्रखंड के बुधौली पंचायत के बुधौली गांव में स्थित है। कहा जाता है कि इस मठ के अंदर मौजूद तालाब में विश्व के सभी नदियों का पानी लाकर डाला गया है। इसके मध्य में आज भी एक सुंदर सा दुर्गा मंडप है। प्रत्येक नवरात्रा को यहाँ देवी की आराधना बड़े धूमधाम से होती है।
वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी दिखे जंगल सफारी करते। उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी 2 दिन के दौरे पर वाल्मीकि नगर पहुंचे हैं, जहां पर उन्होंने वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में इको टूरिज्म सेवा को और कारगर बनाने के लिए कई योजनाओं का शिलान्यास किया है। वाल्मीकि रिजर्व पहुंचे उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने जंगल में सफारी कर अधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश भी दिए। इसके साथ ही उन्होंने यह भी ऐलान किया है कि पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए वाल्मीकि नगर रिजर्व में जल्दी टूरिज्म पैकेज सेवा की शुरुआत होगी, जिसमें ठहरने, खाने और घूमने की सेवाएं शामिल होंगी। आरा की अंजू ने मलेशिया में जीते 3 गोल्ड मेडल। बिहार के आरा जिले की रहने वाली अंजू ने अपने परिवार के साथ साथ दानापुर रेल मंडल का नाम भी रोशन किया है। मलेशिया में कुचिंग सरावक में चल रहे 21वें एशियन मास्टर्स एथलेटिक्स चैंपियंस में रेलवे की ओर से खेल में शामिल होकर अंजू ने 3 स्वर्ण पदक अपने नाम किए हैं। ज्ञात हो, मलेशिया में आयोजित इस प्रतियोगिता में 29 देशों के एथलीट्स ने हिस्सा लिया था, जिसमें अंजू ने ट्रिपल जंप के अलावा 400 मीटर और 1600 मीटर रेस में स्वर्ण पदक जीता है। ठंड में कोहरे की वजह से अब नहीं होगी कोई भी ट्रेन लेट। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, अब ट्रेन में सफर करने वाले यात्रियों को ठंड में कोहरे की वजह से ट्रेन के टाइमिंग में हुई फेरबदल का सामना नहीं करना होगा। दरअसल IRCTC ने इस समस्या से निजात पाने के लिए रेलवे ने कुछ खास इंतजाम किए हैं। इसके अलावा अब रेलवे ने कोहरे के दौरान ट्रेनों को इसरो के सैटेलाइट से जोड़ने का फैसला लिया है। फागुन चौहान से मिले ब्राजील के राजदूत। ब्राजील के राजदूत आंद्रे अराना इन दिनों बिहार दौरे पर है, जहां पर उन्होंने बिहार के कई म्यूजियम का दौरा भी किया। इसके साथ ही उन्होंने राजभवन में बिहार के राज्यपाल फागू चौहान से मुलाकात भी की, जिसके दौरान उन्होंने राज्यपाल को बताया कि कृषि वैज्ञानिकों के दल द्वारा किए गए अध्ययन के बाद ब्राजील बिहार में कृषि विकास के क्षेत्र में संवाद करने के लिए इच्छुक है। इसके अलावा ब्राजील के राजदूत ने राज्यपाल फागू चौहान से और भी कई मुद्दों पर बातचीत की। सरकारी स्कूल में कमरों की संख्या बढ़ाने के लिए सरकार खरीदेगी जमीन। सभी सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे छात्रों के लिए खुशखबरी। सरकार ने अब जल्द ही सरकारी स्कूल में और ज्यादा कमरों के निर्माण के लिए जमीन खरीदने का ऐलान किया है। इस बाबत शिक्षा विभाग के एक अधिकारी ने बताया कि सरकार ने पहले जमीन को लीज पर लेने का फैसला किया है। अगर अंतिम सहमति नहीं बनी तो जमीन को खरीदने का निर्णय लिया जाएगा। उन्होंने आगे कहा कि अप्रैल 2020 तक सभी पंचायतों में 9वीं की पढ़ाई शुरू कराने के लिए हर हाल में 28 फरवरी तक सरकार अतिरिक्त कक्षाएं बनाने के फैसले पर प्रतिबद्ध है। अब किसानों के घर में होगी बीज की होम डिलीवरी। बिहार सरकार किसानों के लिए एक नई पहल लेकर आई है, जिसके तहत अब किसानों के घर में बीज की होम डिलीवरी होगी। आपको बता दें, निगम बीज की मांग के अनुसार किसानों को बीज उनके घर पर पहुंचाएगा। बिहार के बांका जिले में इस योजना की शुरुआत हुई है, जहां पर अभी तक समूचे जिले में 1700 किसानों के घर पर होम डिलीवरी की बीज पहुंचाई गई है। सरकार का कहना है कि सब कुछ अगर सही से हुआ तो इसका विस्तार जल्द ही बिहार के अन्य जिलों में भी किया जाएगा। हर घर बीज की होम डिलीवरी के अलावा सरकार ने 5 शहरों में छत पर बागवानी लगाने की योजना की भी शुरुआत की है। इस योजना के से मकान मालिक के लागत आधा आधा पैसा सरकार की तरफ से मुहैया किया जाएगा। बिहार भाजपा में युवाओं को शामिल करने पर दिया जा रहा है जोर। आगामी विधानसभा चुनाव के मद्देनजर सभी पार्टियां अपने अपने स्तर पर अपनी तैयारी कर रही है। ऐसे में बिहार भाजपा भी आगामी विधानसभा चुनाव के लिए अपनी तैयारियों में जुट गया है, जिसके तहत अब बिहार भाजपा की निचली इकाइयों में युवाओं को कमान देने की तैयारी की जा रही है। भाजपा में जिला से लेकर अन्य पदाधिकारी इस बात पर विशेष जोर दे रहे हैं कि कमान संभालने वालों की उम्र 50 से 55 साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। आपको बता दें, भाजपा यह कदम साल 2014 में भाजपा के बिहार में प्रदर्शन को देखते हुए ले रही है।
2022 तक पटना में एक और एयरपोर्ट का होगा निर्माण। पटना वासियों के लिए खुशखबरी। जल्द ही राजधानी में एक और एयरपोर्ट के निर्माण की योजना बनाई जा रही है, जिसके तहत पटना हवाई अड्डे के अलावा राजधानी में बिहटा एयरपोर्ट का निर्माण किया जा रहा है। यह निर्माण कार्य साल 2020 तक पूरा हो जाएगा। फिलहाल इसके टेंडर की प्रक्रिया जारी है। साथ ही साथ पटना एयरपोर्ट पर भी कई बदलाव देखने को मिलेंगे, जिसकी शुरुआत भी मार्च 2022 से की जाएगी। जल जीवन हरियाली के तहत लगाए जाएंगे 8.37 लाख पौधे। राज्य सरकार बिहार में जोर शोर से जल जीवन हरियाली अभियान चला रही है। इसी क्रम में भोजपुर की भूमि को हरा भरा बनाने के लिए जिले में 8.37 लाख पौधारोपण किया जाएगा, जिसके लिए जिलाधिकारी रोशनी कुशवाहा ने कृषि भवन सभागार के अधिकारियों के साथ बैठक की है और आवश्यक अनुसार दिशा निर्देश भी दिए हैं, जिसके तहत साल 2021 तक समूचे जिले में पौधारोपण का काम कर लिया जाएगा। अब आइए जानते हैं बिहार के जाने माने हस्ती के बारे में। आज हम बात करेंगे अभिमन्यु सिंह की। बॉलीवुड से लेकर तेलुगु फिल्म में हमने इनकी प्रतिभा को देख रखा है। आपको यह जानकर खुशी होगी कि अभिमन्यु सिंह का जन्म बिहार के सोनपुर क्षेत्र में हुआ है, जबकि उन्होंने अपनी पढ़ाई नई दिल्ली के सेंट स्टीफन कॉलेज से की थी। उन्होंने हिंदी सिनेमा में साल 2001 में अपना पहला कदम रखा था, लेकिन फिल्मों की दुनिया में उन्हें सबसे पहला ब्रेक साल 2009 में अनुराग कश्यप की गुलाल फिल्म से मिला, जिसके लिए उन्हें साल 2010 में स्टारडस्ट अवार्ड से नवाजा भी गया था। नीतीश कुमार की जल जीवन हरियाली से प्रेरित होकर बनाई गई फिल्म वन रक्षक। बिहार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पिछले महीने से जल जीवन हरियाली अभियान को लेकर कड़ी मशक्कत कर रहे हैं, जिसके तहत वह पर्यावरण संरक्षण की बात भी कहते नजर आए हैं। ऐसे में पर्यावरण संरक्षण और ग्लोबल वार्मिंग को लेकर साथ ही साथ नीतीश कुमार के जल जीवन हरियाली अभियान से प्रेरणा लेकर एक फिल्म बनाई गई है, जिसका नाम है वन रक्षक। आपको बता दें, इस फिल्म में मुख्य किरदार निभाने वाले दोनों चेहरे बिहार के ही हैं। बिहार में दोगुनी क्षमता के नए चावल मिलें लगेंगी। बिहार में जल्द ही दोगुनी क्षमता के नए चावल मिलों को लगाया जाएगा। यह मिलें बिजली पर चलेंगी। दोगुनी क्षमता वाले इन मिलों से 2 टन धान की कुटाई रोजाना होगी। इससे पहले वाले मिल से 1 टन की कुटाई हो पाती थी। साथ ही साथ इसके पहले गैसीफायर वाले मिल से गैसीफायर आधारित चावल मिलते थे, मगर अब इस नए मिल से के लगने के बाद से गैसीफायर आधारित चावल मिलें बंद हो जाएंगे। ज्ञात हो, मिलों की क्षमता बढ़ाने के साथ साथ सरकार ने अब मिलों के साथ ड्रायर लगाने का प्रावधान भी किया है। संजय कुमार झा ने फरक्का बराज पर फिर से विचार करने की अपील की। नई दिल्ली में राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन और गंगा नदी बेसिन प्रबंधन एवं अध्ययन केंद्र द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित चतुर्थ इंडिया वाटर इम्पैक्ट समिट 2019 में बिहार के जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा ने कहा कि बिहार को बाढ़ से निजात दिलाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जल बंटवारे पर समीक्षा करनी जरूरी है। पुनरीक्षण तथा नदी के बदले हुए जल विज्ञान की चुनौती का सामना करने के लिए फरक्का बराज से पानी छोड़ने की क्षमता को बढ़ाने और गुजराल सिद्धांत के तहत भारत और बांग्लादेश के बीच जल संधि का फिर से समीक्षा करवाना भी अनिवार्य है। सबसे ज्यादा टेस्ट क्रिकेट में रन बनाने वाले बल्लेबाजों की सूची हुई तैयार। आईसीसी ने साल 2019 में टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाजों की सूची तैयार की है, जिसमें सबसे पहले पायदान पर है स्टीव स्मिथ। स्टीव ने 5 मैचों की 7 पारियों में 110 की औसत से 774 रन बनाए हैं, जिसमें उनके 3 शतक और 3 अर्धशतक हैं। दूसरे हैं भारत के मयंक अग्रवाल। मयंक ने इस साल 10 पारियों में 740 रन बनाए हैं। वहीं तीसरे हैं इंग्लैंड के बेन स्टोक्स, जिन्होंने 17 पारियों में 694 रन बनाए हैं।
आइए बढ़ते हैं मौसम की खबरों की ओर। ठंड का असर धीरे धीरे बढ़ता ही जा रहा है। ऐसे में आइए जानते हैं मौसम विभाग का पूर्वानुमान क्या कहता है। अरवल, सारण, दरभंगा, गया, किशनगंज, लखीसराय, मधुबनी, मुंगेर, पटना, पूर्णिया, बेगूसराय, भागलपुर, अररिया, बांका, शेखपुरा, सीतामढ़ी, जमुई, कटिहार, मधेपुरा, नालंदा, नवादा, सहरसा, समस्तीपुर, सुपौल, कैमूर में हल्की धूप के साथ ही बादलों का आना जाना लगा रहेगा, जिसके कारण ठंड भी बढ़ेगा। तो वहीं मुजफ्फरपुर, खगड़िया, वैशाली, सिवान, रोहतास, औरंगाबाद, भोजपुर, छपरा, बक्सर, ईस्ट चंपारण, गोपालगंज, वेस्ट चंपारण, जहानाबाद, शिवहर में मौसम पूरे दिन सामान्य रहेगा, मगर ठंड का असर बढ़ेगा। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव 8 दिसंबर को 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम 37,100 रुपए था। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम 38,100 रुपए था। वहीं अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो 47,500 रुपए था। इसके अलावा राजधानी पटना में पेट्रोल की कीमत 80.69 रुपए प्रति लीटर थी। वहीं डीजल 71.35 रुपए प्रति लीटर था। टीएमबीयू छात्र संघ चुनाव में छात्र संगठनों में बड़ी सरगर्मी। पटना विश्वविद्यालय में हाल ही में हुए छात्र संघ चुनाव के बाद अब भागलपुर के तिलक मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय प्रशासन में छात्र संघ चुनाव होने वाले हैं। छात्र संघ चुनाव की घोषणा के बाद विश्वविद्यालय और कॉलेज में चुनाव को लेकर सरगर्मी तेज हो गई है। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद, राजद, जदयू सहित अन्य छात्र संगठन सक्रिय नजर आ रहे हैं। अपनी छवि को सुधारने के लिए कुछ संगठनों ने छात्र हित से जुड़ी समस्याओं का मुद्दा बनाकर प्रचार प्रसार करना शुरू भी कर दिया है। आनंद कुमार जाएंगे अब अमेरिका। अमेरिका के गणतंत्र दिवस में सम्मिलित होने बिहार के सुपर 30 के संस्थापक आनंद कुमार अगले साल जनवरी में अमेरिका के न्यूयॉर्क जाएंगे, जिसकी जानकारी फेडरेशन ऑफ इंडियन एसोसिएशन संगठन के एक बयान से मिली है। FIA के अध्यक्ष आलोक कुमार ने कहा है कि अगले साल हमारे संगठन को 50 साल पूरे हो जाएंगे, इसलिए इस शुभ अवसर पर हम सभी आनंद कुमार को निमंत्रण देने के लिए एकमत हुए हैं। NalandaMuseum को देख ब्राजील के राजदूत हुए अचंभित। ब्राजील के राजदूत आंद्रे अराना अपनी पत्नी के साथ नालंदा के म्यूजियम के साइट विजिट के लिए पहुंचे थे, जहां पर उन्होंने प्राचीन वास्तुकला, स्थापत्य कला, इन सब का वर्णन किया। आपको बता दें, आंद्रे अराना एक आर्किटेक्ट हैं, इसीलिए उनकी रुचि इन प्राचीन वस्तुओं में ज्यादा है। यही कारण है कि वह पटना के बिहार म्यूजियम में भी लेक्चर देने आए थे। वहीं NalandaMuseum का उन्होंने बहुत बारीकियों से अध्ययन किया है। साथ ही साथ कहा है कि यह म्यूजियम और बड़ा होना चाहिए था। आपको बता दें, ब्राजील के राजदूत का बिहार दौरा 2 दिन का है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। तो आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, सरकार द्वारा किसानों के घर में बीज की होम डिलीवरी कितनी कारगर होगी? इसका जवाब आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो क्रिकेट से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे नए YouTube channel Chak De cricket को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। धन्यवाद।